bollywood के इतिहास में कई प्रेम कहानियाँ दफन हैं, जो अधूरी रह गईं। इनमें से एक है धर्मेंद्र और मीना कुमारी की लव स्टोरी। वर्ष 1965 में फ़िल्म पूर्णिमा के लिए धर्मेंद्र को मीना कुमारी के अपोजिट साइन किया गया था। तब धर्मेंद्र इंडस्ट्री में नए थे, वहीं मीना कुमारी इंडस्ट्री की सुपरस्टार थी। धर्मेंद्र जब मीना कुमारी से पहली बार मिले तो वे उनसे काफ़ी अच्छी तरह से मिली थी। मीना कुमारी एक बहुत अच्छी अदाकारा थी, मगर यह भी सच है कि वह उतनी ही अच्छी इंसान भी थी। इंडस्ट्री में शुरुआती समय और एक सुपरस्टार के साथ तालमेल बैठाने की झिझक धर्मेंद्र छुपा नहीं पाते थे। मीना कुमारी इस बात को अच्छी तरह भांप चुकी थी, इसलिए धर्मेंद्र के साथ जब वह काम करती थी तो एक एक सीन को बोलकर धर्मेंद्र को समझाती थी और फिर धर्मेंद्र आसानी से उसे कर पाते थे। ये कहना कि मीना कुमारी के दम पर ही इस इंडस्ट्री में धर्मेंद्र अपने पैर जमा सके और आज इस मुकाम तक पहुँच पाए हैं। जिस वक्त धर्मेंद्र मीना कुमारी की लाइफ में आए थे, उस वक्त मीना कुमारी का जीवन कई उतार चढ़ाव में बीत रहा था। धर्मेंद्र भी मीना कुमारी को बहुत पसंद करते थे, दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। एक बार तो मीना कुमारी को धर्मेंद्र के घर की छत पर देखा गया था। तब मीडिया के आगे धर्मेंद्र केवल लुंगी पहनकर आए थे, वहीं मीना कुमारी के हाथों में तकिया था। दोनों की यह तस्वीर अखबारों और मैगजीन में जब छपी तो हंगामा हो गया। हर ओर केवल इस बात की चर्चा थी, मीना कुमारी और धर्मेंद्र का अफेयर चल रहा है, मगर तब भी दोनों ने खुलकर कभी अपने दिल की बात नहीं बताई। फ़िल्म पूर्णिमा के अलावा धर्मेंद्र और मीना कुमारी ने फ़िल्म फूल और पत्थर, काजल, बहारों की मंजिल, मंझली दीदी, चंदन का पालना, मैं भी लड़की हूँ आदि फ़िल्मों में भी काम किया। धर्मेंद्र ने मीना कुमारी के साथ अपने रिलेशनशिप को लेकर कहा था, मैं मीना कुमारी का बहुत बड़ा फ़ैन था, उन्हें देखते रहना मुझे अच्छा लगता था, मगर आप फ़ैन और स्टार के रिश्ते को मोहब्बत का नाम देना चाहते हैं तो मैं इसमें क्या कह सकता हूँ। मीना कुमारी धर्मेंद्र से इतनी मोहब्बत करती थी कि उनसे कुछ समय भी दूर नहीं रह पाती थी। एक बार कुछ दोस्तों के साथ दोनों पिकनिक के लिए गए थे। आते वक्त धर्मेंद्र दूसरी गाड़ी में बैठ गए, जिसके बाद मीना कुमारी गाड़ी से उतरकर सड़क पर बैठ गईं और चिल्लाने लगी, मेरा धर्म कहाँ है। धर्मेंद्र उन लोगों में से एक हैं जो मीना कुमारी के अंतिम दिनों में हमेशा उनके साथ रहे। धर्मेंद्र मीना कुमारी से मिलने जाते थे तो उनके दिल का दर्द उनसे देखा नहीं जाता था और कमरे के बाहर निकलकर रोने लगते थे।